कल उत्तर प्रदेश में पश्चिमी इलाके का एक दुर्दांत अपराधी anil dujana police encounter में मारा गया। जब ये खबर आई कि एसटीएफ ने मुठभेड़ में उसको मार गिराया, तो मैंने सबसे पहले अपने साथियों से, सहकर्मियों से कहा कि भाई आ, ये पता करो कि संविधान सुरक्षित है कि नहीं, कानून सुरक्षित है कि नहीं, और लोकतंत्र सुरक्षित है या नहीं। साथियों ने पता करके बताया कि नहीं, ये तीनों सुरक्षित हैं। देश में, प्रदेश में ये तीनों सुरक्षित हैं, यथावत हैं। मैंने कहा रीचेक करो, ऐसा तो नहीं कहीं गफलत हो। दोबारा चेक कराया, फिर भी पाया कि लोकतंत्र, संविधान और कानून तीनों यथावत हैं उत्तर प्रदेश में। आप भी चौंक रहे होंगे कि ये क्या मसला है, दुजाना के एनकाउंटर में मारे जाने से संविधान का क्या लेना देना। गुंडई करोगे, अपराध करोगे, पुलिस के ऊपर फायर करने की कोशिश करोगे तो स्वाभाविक है इसी तरह की कोई गति होगी। लेकिन मुझे इन तीनों चीजों की कुशल क्षेम इसलिए जाननी पड़ी दुजाना के एनकाउंटर के बाद, क्योंकि जब अतीक के अपराधी लड़के का एनकाउंटर हुआ था और उसके साथ में एक गुलाम नाम का एक शूटर भी था, वो भी पुलिस की गोली से मारा गया था एनकाउंटर में, तो हमारे देश के बड़े बड़े काबिल, विदेश तक में पढ़ के आए जो नेता, उन्होंने तीन बातें कही थी मोटे तौर पर। कहा था जी कानून की हत्या हो गई, किसी ने कहा जी संविधान की हत्या हो गई, और किसी ने कहा जी लोकतंत्र ने खुदकुशी कर ली, आत्महत्या। इसलिए मैं चिंतित हो गया था कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अपराधी के मारे जाने से ये तीनों बहुमूल्य चीजें खुदकुशी कर लेती हैं। इसलिए मैंने दुजाना के मामले में चेक कराया। भारत की राजनीति का इससे विद्रूप चेहरा कोई नहीं हो सकता, दोहरा चरित्र का इससे बड़ा ज्वलंत प्रमाण कोई नहीं हो सकता। असद के एनकाउंटर पर छाती पीट पीट कर छत पर खड़े होकर रोने चिल्लाने वाले लोग दुजाना के एनकाउंटर पर लोड नहीं ले रहे। हुआ नहीं हुआ छोड़ो, जाने दो, हमसे क्या लेना देना वाली भाव मुद्रा है।
और दुजाना ही क्यों? असद के एनकाउंटर से दो दिन पहले इस, इसी पश्चिमी उत्तर प्रदेश के बिजनौर इलाके में एक आदित्य राणा नाम का अपराधी मारा गया था, ढाई लाख का इनामी था पुलिस मुठभेड़ में। तब भी कोई नहीं बोला था, तब भी कानून सुरक्षित था, संविधान सुरक्षित था, लोकतंत्र सुरक्षित था। ये सब खतरे में कब आए? जब अतीक पुत्र असद मुठभेड़ में मारा गया। एक बड़े नेता ने कह दिया कि उत्तर प्रदेश में मजहब देखकर मार रही है पुलिस। अच्छा जी, तो आदित्य राणा और anil dujana, इनकी मुठभेड़ के बाद क्या कहेंगे नेताजी? इनका मजहब क्या है? और इनका जो मजहब है उससे आपका कोई लेना देना नहीं क्या, इसलिए आप नहीं बोले? ये सवाल तो पूछा जाएगा। ये विकट विचित्रताएं हैं भारत की राजनीति में। मेरे लिए हर अपराधी अपराधी है, वो दुजाना हो, वो अतीक हो, वो असद हो, वो अतीक का भाई हो, कोई हो, गुड्डू मुस्लिम हो, शाइस्ता हो, कोई हो, मुख्तार अंसारी हो, सब बराबर। कानून को हाथ में और जेब में लेने की जो कोशिश करे उसके साथ सबसे विकट किस्म की सख्ती होनी चाहिए, सबसे विकट किस्म की। जो सत्ता के इकबाल को चुनौती देने का दुस्साहस करे उसके लिए फ्रेज ठीक है कि मिट्टी में मिला देंगे, यही होना चाहिए। लेकिन दोनों अपने नहीं चलेंगे। असद पर छाती कूटो और दुजाना और राणा पर कंबल ओढ़ के सो जाओ। कितने भोंडे ढंग से उत्तर प्रदेश में राजनीति हो रही है उसको बेनकाब कर दिया ये आदित्य राणा और anil dujana के एनकाउंटर ने। सारे नेताओं के चेहरे से नकाब हटा दिए। जनता को अब साफ दिख रहा है कि इनकी चिंता कहां है। लोकतंत्र इनकी चिंता नहीं, संविधान और कानून इनकी चिंता नहीं, इनकी चिंता क्या है वो जनता समझ रही है। एक सा दृश्य, एक सा करेक्टर, एक सा परिणाम, उसके बाद भी राजनीतिक लोगों की प्रतिक्रियाओं में जमीन आसमान का अंतर। एक में कंबल ओढ़ के सो गए, दूसरे पे छत पर खड़े होकर चिल्ला रहे। तो सवाल तो पूछा जाएगा। एक लिस्ट घोषित की उत्तर प्रदेश की सरकार ने और 22 दिन में, 22, 20, 22 दिन के भीतर उसमें से 3-4 लोग कम हो गए, लिस्ट का वजन थोड़ा कम हुआ।
ये जो एक माफिया उन्मूलन कार्यक्रम, मुझे इसके जोड़ का एक ही कार्यक्रम दिखता है अपनी स्मृति के आधार पर। जब विश्वनाथ प्रताप जी चीफ मिनिस्टर थे तो डकैत उन्मूलन का एक कार्यक्रम चला था। इसी टाइप का उसमें इसमें मैं ये नहीं कह रहा डिट्टो है, लेकिन उसी टाइप का मामला ये भी चल रहा है। तीन चार दिन के अंदर कोई ना कोई कार्यक्रम संपन्न हो रहा है, जनता में एक विश्वास पैदा हो रहा है कि हाँ भाई आप अपराधी हैं, दुर्दांत अपराधी हैं, तो आपका हश्र ये होगा। जैन साहब ने बताया कि किस ढंग से व्यापारियों से, कारोबारियों से, कारपोरेट जगत से, इन सब से, अधिकारियों से चौथ वसूली, रंगदारी वसूली। उत्तर प्रदेश में एक दो ऐसे भी हो गए लोग अपराधी, जैन साहब जानते हैं, जो उन्होंने नेताओं से भी वसूली की। यहां नाम लेना ठीक नहीं, बड़ा चरित्र हनन हो जाएगा नेताओं का। डंके की चोट पर वसूली की और नेता सिर झुका गए और दे के आए। टेलीफोन करिएगा तो मैं नाम बता दूंगा। बड़े नेता, छुटभैया नहीं जैन साहब। ऐसी स्थिति इस उत्तर प्रदेश में हमने देखी है। तब वहां के लिए तो ठीक है। ले राजेश जी, आपसे मेरा प्रश्न ये कि असद मारा गया एक व्यवस्था को चुनौती देने वाले अपराध के बाद, जब वो अपने गैंगस्टर शूटर के साथ भागता फिर रहा था, पुलिस से टकराया और फिर पुलिस पर गोली चलाने की हिमाकत की और मारा गया। उस वक्त उत्तर प्रदेश की इस घटना पर भारत के कई राजनेताओं ने ये तीन चीजें बताई, आपने सुनी लिया। कानून का मर्डर हो गया, लोकतंत्र का मर्डर हो गया, संविधान का मर्डर हो गया और मजहब देख के गोली मारी जा रही है। मैं ये मासूम सवाल लिए तब से भटक रहा हूं कि आदित्य राणा और दुजाना के मरने पर कोई नहीं बोला, ट्वीट ट्वीट भी नहीं किया कि मान लो खाली बैठ के किसी बच्चे को ही बोल देते कि बेटा हमारी तरफ से एक ट्वीट ठोक दो। नहीं, पुलिस अभिरक्षा का मामला आया तो मुझे ध्यान आ गया कि अभी दो दिन पहले टिल्लू मारा गया तिहाड़ में। तिहाड़ से ज्यादा हाई सिक्योरिटी जेल कौन सी है देश में? कोई नहीं। और उसके सौ से ज्यादा वो गुदाई हुई शरीर की। तब किसी नेता ने एक ट्वीट नहीं ठोका। क्या सोते सोते एक ट्वीट कर देते, नहीं किया। बोले मरने दो यार, आप ट्वीट कब करेंगे? बोले अतीक अशरफ का मसला हो तो तुरंत जगाना, मैं तुरंत ट्वीट की झड़ी लगाऊंगा। यहीं से मामला गड़बड़ा जाता है। जेबा यास्मीन, कानून, संविधान और लोकतंत्र तीनों सुरक्षित पाए गए anil dujana के मुठभेड़ में मारे जाने के बाद भी। मैंने तीनों को पता कराया, अपने सहयोगियों से कहा तीनों की वो कुशलता पता करो, पता लगा तीनों कुशल से हैं, कानून भी, लोकतंत्र भी और संविधान भी। मेरी आपत्ति यहां पर, जब आप ये कहते हो कि इस असद को इसलिए मार दिया गया चूंकि वो मुसलमान था, अब मैं खोल के रख दूं चूंकि इशारे में बहस डिरेल कर देंगे लोग, सीधे सुनो, ठीक। विकास दुबे पर सवाल नहीं उठा रहे, आप कह रहे ब्राह्मण मार दिया योगी राज में। अच्छा जी, मैं वही सवाल लेके आया, जब राणा मारा गया और दुजाना मारा गया तब यही तर्क लेके क्यों नहीं आए? मैं यही तो पूछ रहा हूं आधा घंटे से। मैं कहां कह रहा हूं विपक्ष को चुप रहे, मैं तो विपक्ष है नहीं, जवाब ही नहीं, मैं तो विपक्ष की चुप्पी पर ही सवाल कर रहा था।
देखिए हमने
विपक्ष को उतनी ही ऊंची आवाज में छत पर खड़े होकर दुजाना पर सवाल उठाना चाहिए, दुजाना एनकाउंटर पर। अरे दो चार ट्वीट ही ठोक देते ना, इसलिए ना सब कर्नाटक में है आनंद ले रहे, इधर दुजाना मर गया, अतीक का लड़का मारा गया तो सब बवाल था।
देखिए हर encounter पे हम
अरे अतीक का लड़का कोई धर्मगुरु था क्या? ये ये सवाल सिर्फ ये दो दोहरे मापदंड का है मित्र, बाकी कुछ नहीं। राघवेंद्र जी भाई, पहले आपकी सरकार पर आरोप लगा कि उसने संविधान, कानून और लोकतंत्र तीनों की हत्या कर दी जब असद मारा गया था। अब आपके ग्रह मुझे लग रहा है कुछ ठीक आ गए, अब कम से कम इस आरोप से आप बच गए दुजाना के मामले में। जैन साहब, आपने अपने जीवन काल में इतने बड़े बड़े छोटे बड़े तमाम अपराधी देखे। एक खबर आई कल कि भाई मुख्तार ने ये कहा, एप्लीकेशन लगाई कि हमारे नाम के आगे बाहुबली, माफिया, गैंगस्टर और क्या इस टाइप का कुछ विशेषण ना लगाया जाए, ये ठीक नहीं है, हम राजनीतिक व्यक्ति हैं। ये मतलब जोक ऑफ द डेकेड में आएगा या शताब्दी का चुटकुला कहा जाएगा इसको, या यूनिवर्सल जोक के दर्जे में जाएगा? अभी तक इसी बात पे नाराज होते थे कि हमारे नाम के आगे बाहुबली क्यों नहीं लिखा, अब कह रहे बाहुबली ना लिखू, गजब बात है। नहीं, मुझे याद है कि बिहार के कोसी इलाके में दो वो माफिया थे बाहुबली, उनमें रोज गैंगवार होता था। तो किसी रिपोर्टर ने रिपोर्ट लिखी, राजेश जी इन अपराधियों को देखिए, रिपोर्ट लिखी तो उसने एक माफिया का कोई प्रसंग होगा, दो माफिया थे, एक इस साइड एक उस साइड, एक सामाजिक न्याय के वाले कोटे से था, एक दूसरा अपर कास्ट वाले से था, तो आपस में हो रहा था। तो उसने किसी के लिए लिख दिया होगा कि इस कोसी इलाके के बेताज बादशाह, तो दूसरे ने उसको बुलवा लिया, बोला क्यों रहे इसको कैसे बादशाह लिख दिया, हमसे बड़ा अपराधी है क्या, पचास कत्ल हम कर चुके। नहीं, तब लड़ाई इस बात पर होती थी कि अब अब वो मुख्तार अंसारी कह रहे हैं कि हमको ये कहो कि राजनेता हैं, बताइए। शर्मा जी, क्या किया जाए? मान लीजिए किसी ज़िले में पाँच अपराधी मारे गए और पाँचों हिंदू हैं तो आसमान फट जाएगा। या पाँच अपराधी मारे गए और पाँचों मुसलमान हैं तो सवाल उठाएँगे जाएँगे क्या? पाँच मुसलमान मारो तो पाँच हिंदू भी मारो, चाहे कहीं से पकड़ के लाओ। अपराधी हो या नहीं हो मार दो। बोले नहीं बोले नहीं तो विपक्ष ट्वीट करेगा। अरे तो करने दो ट्वीट, कानून कानून से चलेगा कि ट्वीट से चलेगा? बोले नहीं तो एएनआई को बाइट दे देंगे। अरे एएनआई घर जाके बैठ जाओ, उससे क्या फ़र्क पड़ता है? ये संतुलन ठीक नहीं, ये ये संतुलन बहुत ही समाज को नुकसान देता है। पीएफआई को बैन करेंगे, अच्छा जी, बजरंग दल को भी बैन करेंगे। 24 घंटे में समझ में आ गया, बोले नहीं पूरे हर ज़िले में भगवान हनुमान जी का मंदिर बनवाएँगे। क्या तमाशा कर रहे हो भाई, ऐसे संतुलन बैठाओगे? जेवा जी अच्छा ये बात है नहीं कि मान लीजिए कोई ऐसी घटना हो, किसी गिरोह को उससे पुलिस का एनकाउंटर हो, उसमें पाँच लोग मारे जाएँ और पाँचों मुसलमान हो तो कोहराम क्यों मचे, और पाँचों हिंदू हो तो कोहराम क्यों मचे? क्या उसमें भी रिजर्वेशन लागू करना है एनकाउंटर में भी? बोले भाई 27 परसेंट दलित और 21 परसेंट ओबीसी और माइनॉरिटी और सबका हिसाब पूरा लिस्ट बनेगी। ऐसा कुछ करेंगे क्या हम लोग? जो गुंडई करेगा तो मारा जाएगा। नहीं, मैं कोई बात हवा में नहीं कहता, आप मुझे जानती हो, मैं फल ऐसी बात ही नहीं कहता जो बात कर।
जी। I know.
भारत लंदन में बैरिस्ट्री की का पाठ पढ़ के आए, बहुत योग्य पिता के बेटे, वो सांसद रहे लंबे समय तक, असदुद्दीन के पिताजी, मैं उन्हीं के परिचय में था पहले, ठीक। उस आदमी ने खड़े होकर सार्वजनिक रूप से कहा कि मुसलमान को गोली मारी जा रही है। ये क्या है? ये क्या है जेवा जी, ये क्या है?
देखिए एक देखिए भारतीय जनता पार्टी, हाँ, let me clarify, Bharatiya Janata पार्टी
अरे भारतीय जनता पार्टी छोड़ो, असद को मारा तो मुसलमान को मार दिया क्या? असद पूरे भारत के करोड़ों मुसलमानों का चेहरा है क्या? तो फिर दुजाना किसका चेहरा है?
अमिताभ जी देखिए, असद को अदरवाइज अपराधी को मारना,
अरे मैं कह रहा हूं भाई बिल्डअप ठीक है, लेकिन पचासी फ़ीसदी ना जे भाई एक मिनट, ईमानदारी तो रहनी चाहिए जी लोग सार्वजनिक जीवन में। पचासी फ़ीसदी आबादी को बिलोंग करता है ये टिल्लू, तेजपुरिया, दुजाना, राणा, नहीं करता तो क्या हम ये कहते हैं पचासी फ़ीसदी आबादी को भारत की मारने निकल पड़े पुलिस वाले? मूर्खतापूर्ण बात हो जाएगी ना ये तो।
अमित
चित्त भी, वाजपेयी जी कहा करते थे, चित्त भी मेरी पट भी मेरी, अंटा मेरे बाप का। क्या यहां पर बड़ा एक ए, हेयर लाइन वो है डिफरेंस। इतनी सीधी बात कहाँ है जेबा जो आपने कही? आपका इंटेंशन अच्छा हो सकता है, लेकिन राजनीति बड़ी धूर्त लोगों की ए, का खेल है। ठीक, मैं उदाहरण दे दूं धूर्तता का, मैं तो चेहरा दो मिनट में एक्सपोज कर दूंगा। जेबा ने ठीक बात कही, जैन साहब उस बात से सहमत होंगे सुरक्षा मामलों के विशेषज्ञ के तौर पर कि भाई आदमी को पकड़ो भी, ठीक बात है। कई बार ऐसी स्थिति होती है कि पकड़ने की पोजीशन ही नहीं होती है, जान थोड़ी ना देगा सिक्योरिटी फोर्स, उसको ट्रेंड ही इसलिए किया जाता है कि कॉम्बैट करो, ठीक। लेकिन जैन साहब, अतीक और अशरफ को जिन तीन अपराधियों ने मारी गोली सटासट, क्या उसके बाद इस बात पर लानत मलानत हुई, उनको मार क्यों नहीं गिराया गया? किसी ने यह तारीफ नहीं की कि उनको पकड़ लिया गया। सबने कहा अरे अब समझ गए ये तो खेल था, आदरणीय अतीक जी और अशरफ जी को मरवा दिया गया। जैन साहब बताइए, न सीधे लिए जाओ ना उल्टे लिए जाओ, कैसे चलेगा? जो बात जैन साहब ने कही, मुझसे भी कई पुलिस के अधिकारियों ने कहा वो कहीं पोस्टेड हैं, वहां से छुट्टी लेके अपने खर्चे से आ रहे हैं गवाही देने। और ये बात मैं भी लगातार कहता रहा विपक्ष के मित्रों से, जेबा जी खासतौर पर आप सब लोगों से, कि को भाई इस, इस तथ्य को आत्मसात कर लीजिए, इनहेल कर लीजिए, कोई encounter बिना जांच के नहीं रहता है, कोई भी encounter. ऐसा नहीं कि मन आ गया निकाली रिवॉल्वर दस पांच टपका दिए, नहीं, और उसके बाद सिगरेट जलाइए घूमने चले गए, ऐसा नहीं है। दो दो तीन तीन लेयर की जांच है। जैन साहब ने बता दिया पूरा। और जरा सा मीडिया हाइप हो जाए तो सीबीआई की जांच अलग। विकास की बात हो रही है ना, विकास दुबे की, आपने भी कहा कि हमने विकास दुबे का मसला उठाया था। विकास दुबे के लिए सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी बनाई थी जेबा जी, उस कमेटी ने रिपोर्ट दी कोर्ट को, कोर्ट ने रिपोर्ट एक्सेप्ट की, फिर काहे का विवाद है? राजनीतिक लोग सुरक्षा मामलों के जानकारों से ज्यादा तो जानकार नहीं हो सकते। राघवेंद्र जी, समाजवादी पार्टी का आरोप हमेशा इस बात पर आके केंद्रित होता है कि भाई ए, वो कुछ नाम लेते हैं, कहते भाई इन पे करके दिखाओ तो हम माने, बाकी मुख्तार अतीक सब छोड़ो। सबसे ज्यादा वाला मामला, अब इसको दूसरे शब्दों में कहा करो जेबा, अब कहा का परसेंटेज बताओ, क्योंकि ज्यादा में तो यह कि जैसे सपा के तीन ही एमपी है कुल लोकसभा में, ठीक, तो उसका परसेंटेज उसी से निकलेगा ना, और इनके हैं 303, तो स्वाभाविक है, इसलिए परसेंटेज में बात होगी तो जनता समझ पाएगी, आ, बाकी में थोड़ा अटक जाती। राजेश शर्मा जी, दो चीजें बड़ी स्पष्ट हैं। एक जैन साहब ने इनलाइटन किया हम लोगों को कि कोई मुठ, कोई एनकाउंटर जांच के परव्यू से बाहर नहीं है, जुडिशियल उसके नोट के अधीन है, न्यायिक मोहर के अधीन, ठीक। वैसे ही एक चीज मैं और जोड़ दे रहा हूं, फिर हंगामा क्यों? कोई केस की वापसी, कोई सरकार हो, अल्प बहुमत, पूर्ण बहुमत, संपूर्ण बहुमत की भी सरकार हो, 403 सीटें भी किसी पार्टी की हो यूपी में, उसकी सरकार भी किसी से मुकदमा वापस खुद नहीं ले सकती। मुख्यमंत्री भी लिख दें फाइल पर, तब भी उसको जाना अदालत ही पड़ेगा। अदालत हाँ कहेगी तो मुकदमा वापस होगा, ना कह देगी तो मुकदमा चलेगा। फिर राजनेता लोग इस लड़ाई में क्यों पड़ रहे हैं जब दोनों चीजें अदालत से ही तय होनी है? सही गलत का फैसला तो नेता क्यों ढपली बजा रहे हैं? एक बड़ी विचित्र स्थिति है। एक सी घटना में कहा जाता है कभी कि इसमें धर्म मत लाइए, अपराधी का कोई धर्म नहीं। वैसी ही दूसरी घटना में कहा जाता है कि इसमें धर्म ही लाइए, धर्म का ही मसला है। तो या तो हम ये मान लें रसगुल्ला मीठा है या मान लें रसगुल्ला कड़वा है, दोनों एक साथ कैसे चलेगा? या तो सब मिलके एक बार सर्वदलीय बैठक हो जाए और ये तय कर ले कि भाई हर आपराधिक घटना में धर्म और जात को देखना है, नहीं इस पे मोहर लगा दो तो चलो इसी पे चलने दो लड़ाई, या फिर ये हो जाए कि धर्म और जात का मेंशन नहीं होगा, अपनी सुविधा से एक्स केस में धर्म और जात मेंशन होगी, बाई में नहीं होगी, ये तो फिर फोर्स का मनोबल टूट जाएगा। जेबा यास्मीन, क्या इस बात पर अब एक वो नहीं हो जाना चाहिए कि भाई अपनी सुविधा से जब चाहो तब धर्म का बिल्ला निकाल के किसी आपराधिक घटना पर लगा दो और जब चाहो तो हटा लो, कहो जी इसमें धर्म क्यों ढूंढ रहे हो, और दूसरे दिन घटना घट जाए तो कहो इसमें धर्म क्यों नहीं ढूंढे। एक तय हो जाए बात कि भाई क्या मानना है देश के राजनेताओं को, तो फिर फ्री फॉर ऑल हो जाए, सारे अपराधियों का की एक लिस्ट बन जाए धर्म के हिसाब से ही। नहीं, जो बात सवाल मैंने जेबा यास्मीन से पूछा वही आपसे भी पूछ लेता हूं। सारे, मैं कह रहा हूं सारे नेता सारी पार्टियां मिलके बैठ लो भैया एक दिन 5-7 घंटा और तय करके देश को बता दो कि भाई यार अब अपराधियों को जात और धर्म के हिसाब से बुलाया जाएगा या नहीं। ये कम से कम झंझट खत्म हो, हमारे मीडिया के ऊपर आरोप लगना बंद हो।
कहीं आप कहते हो जी फला मज़हब खतरे में आ गया, बोले क्यों?
अमिताभ जी
बोले असद को क्यों मार दिया? कहीं कहते हो कश्मीर में कोई घटना घट जाए तो आप कहोगे आप उसमें मज़हब क्यों देख रहे हैं? अपराध का कोई मज़हब होता अग्निहोत्री जी? नहीं होता जी। तो हम लोगों को भी थोड़ा रास्ता दे दे, आप लोग मिलके तय कर लो एक बार।
नहीं अमिताभ जी आपकी
मुझे लगता है कि कुछ तथ्य हमको ध्यान में रखने चाहिए। जेवा जी ने कहा कि चौदह के बाद ये बवाल ज़्यादा बढ़ा, ऐसा नहीं है। चौदह के बाद मीडिया के कई रूप सामने आए दुनिया में, इसलिए आपको दिखाई ज़्यादा पड़ा। ठीक, मैं इसका एक उदाहरण देता हूं। इस देश के सामाजिक धार्मिक जीवन में एक टर्निंग पॉइंट था जब भाजपा बहुत छोटी पार्टी थी और उत्तर प्रदेश में तो कुछ थी नहीं, दिल्ली केंद्र में भी। जेबा आप लोग भी ध्यान से सुनेंगे तो अच्छा होगा। शाहबू शाहबानो के केस में सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया। शाहबानो भोपाल के गरीब इलाके की मुस्लिम महिला थी, बुजुर्ग, सत्तर पचहत्तर साल की, जिसके शौहर ने उसको घर से निकाल दिया। हम्म, पूरा जीवन उसका शोषण किया, उसके बाद निकाल दिया और उसको खाना खर्चा भी देने को तैयार नहीं। पार्लियामेंट में हायतोबा मच गई। जियाउर रहमान अंसारी, जेबा जी सुनिएगा, जियाउर रहमान अंसारी मंत्री थे राजीव गांधी के सरकार में। उन्होंने कहा कि तेली और तमोली से कुरान की व्याख्या कराओगे तो यही आएगा होगा। ये किसके लिए कहा था? सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए। जेवा जी, है ना? पुतले फूके गए किसके? सुप्रीम कोर्ट के जजेस के। इसी देश में हमने देखा, हमने कवर किया। ठीक। दूसरा एक और उदाहरण अपने प्रदेश से देते हैं। ददुआ। ददुआ को अपराधी कोई नहीं कहता था, कुर्मी से आइडेंटिफाइड थे ददुआ। क्या? और सारे बड़े नेता उस समय के उत्तर प्रदेश के ददुआ के दरवाजे खाट पे बैठते थे जाके। नहीं, आपने सुना होगा ददुआ बुंदेलखंड में फतवा जारी करता था, है ना? एक और थे, ये आप लोगों से पहले की बात बता रहा हूं, एक और थे छविराम, उन्हें उत्तर प्रदेश में नेताजी बोला जाता था। जेवा जी, क्या वो पॉलिटिशियन नहीं थे, वो डकैत थे। छविराम यादव उनका पूरा नाम था, वो डकैत थे और ठीक ठाक कदकाठी के डकैत थे, बड़े डकैत थे। क्या उनके भी राजनेता धोख देते थे? बलखड़िया, निर्भय गुजर, फूलन देवी, मुख्तार अंसारी, अतीक अहमद, ये 40-40 साल के खिलाड़ी हैं। चौदह तो अभी का, का मामला है। जेवा जी 40 साल, क्या सोचिए, यानी जो बच्चा 40 साल का जो ये है इस वक्त व्यक्ति, उसने तो देखा ही नहीं इनका जन्म अपराध की दुनिया में। ये सरकारें जेब में लेके चलते थे। मऊ में दंगा हुआ था, जिप्सी में अत्याधुनिक हथियारों के साथ उसके हुड पर बैठकर ऊपर मुख्तार एक हाथ में मूछ ऐसे लेके पूरे में घूमे थे कि नहीं घूमे थे? वो सरकार जेब में रखे थे तभी ना घूमे। विधायक को दौड़ा दौड़ा के मार दिया अतीक अहमद ने और चीफ मिनिस्टर के साथ मंच पर खड़े हुए, अपना कुत्ता भी ले गए साथ में, बोले इससे भी हाथ मिलाओ। अब ये समस्या, कुत्ते का हाथ क्या माने चार पैर में से, तो एक पैर ही पकड़ा दिया, बोले इसी में मिला लो। क्या तो सवाल तो होगा ना। कृष्णानंद इसलिए मारे गए चूंकि उनसे अफजाल अंसारी चुनाव हार गए, इसलिए कृष्णानंद मार दिए गए। अशरफ चुनाव हार गया राजू पाल से, इसलिए राजू पाल मार दिया गया। और कृष्णानंद को मारने के बाद यह बात आई ना कि हिंदू मुस्लिम नहीं होना चाहिए। कृष्णानंद, राघवेंद्र जी आपको याद होगा, कृष्णानंद को मारने के बाद 500 राउंड से ज्यादा गोली चली थी, उनकी चुटिया काटी गई। क्यों? अगर सिर्फ अपराध की घटना थी तो चुटिया क्यों काटी गई? ये जी, और चुटिया काट के मुख्तार के सामने पेश क्यों की गई? और पेश की गई तो मुख्तार ने क्यों कहा कि जय श्री राम को मुट्ठी में कर लिया? अरे भाई आपको अपराध करना करो, इसमें जय श्री राम को क्यों लपेट रहे थे? नहीं, क्यों? उस केस की सीबीआई जांच के लिए धरना देना पड़ा देश के बड़े राजनेताओं को। क्यों? ये हिंदू मुस्लिम नहीं था, फिर क्या था? यह बात खराब है। कोई भी आदमी इतना बड़ा नहीं होना चाहिए अपराधी जिसके घर परिवार को किसी आदमी को कोई चुनाव में हरा दे तो वो जीते हुए को गोली मार दे सड़क पर। ये, ये क्या तालिबानी व्यवस्था बनेगी क्या यहां? सबकी नाक में नकेल डालो, हिंदू हो मुसलमान हो अगड़े हो पिछड़े हो कोई हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। और मैं तो कहूंगा कोई राजनेता छत पर खड़े होकर चिल्लाए, चाहे अटारी पर चढ़ के चिल्लाए, कोई इधर ध्यान ही नहीं देना चाहिए व्यवस्था को। नाक की सीध में चलते रहिए। जो जैन साहब कह रहे थे ठीक बात है, दुष्ट दलन करिए, ना अगड़ा देखिए, ना पिछड़ा देखिए, ना हिंदू देखिए, ना मुसलमान देखिए, अपराधी अपराधी है, सजा होनी चाहिए। उसका नाम दुजाना हो और चाहे उसका नाम असद हो, इसमें कोई फर्क नहीं हो सकता। आप टोपी लगा लेंगे तो बरी हो जाएंगे, आप टीका लगा लेंगे तो बरी हो जाएंगे क्या? नहीं। राजनेताओं से मैं विनती करूंगा, राजनीति के लिए बहुत सारे विषय हैं, अपराधियों को अपना आइकॉन मत बनने दीजिए। इसमें बहुत समाज का बहुत नुकसान होता है और लंबे समय तक समाज भुगतता है। प्रयागराज का वो इलाका, गाजीपुर, ये इलाके कभी सांस नहीं ले पाए चालीस साल। जेबाजी आदमी की खाल उधेड़ कर उसके कंकाल को सड़क पर चौराहे पर रख देना, आप सोच सकते हैं मतलब किस ढंग की मानसिकता रही होगी। उनके साथ खड़े होने का दुस्साहस करते हैं लोग। कहा जाता है ये तो नेता थे, इनको अपराधी गलत मुकदमे इन पे कर दिए गए। बताइए, ये नेता है? और अगर ये नेता हैं तो लाल बहादुर शास्त्री, अटल बिहारी वाजपेयी जैसे लोग, राम मनोहर लोहिया जैसे लोग क्या थे? अगर ये भी नेता हैं, मैं तो हैरान हूं, मुख्तार अंसारी को इस बात पर आपत्ति है कि हमको माफिया, बाहुबली, अपराधी क्यों लिखा जा रहा है? क्या लिखे? गांधीवादी चिंतक, लोहियावादी चिंतक, क्या लिखे? राजनेताओं को अपराध से दूरी बनानी चाहिए। आज बना लेंगे ठीक, कल बना लें तो ठीक, और नहीं बनाएंगे तो जनता बना देगी, ये भी जान लीजिए। बिहार में जिस दिन शहाबुद्दीन की बीबी चुनाव हारी थी, उसी दिन से मैंने कहा था कि जनता का मन बदल रहा है, बाहुबलियों के खराब दिन आने शुरू हो रहे हैं। वो लहर धीरे धीरे जारी है, समय लगेगा, लेकिन एक समय ऐसा आ जाएगा कि देश में कोई भी बाहुबली चुनाव नहीं जीतेगा, जनता उसको वोट नहीं देगी। तब क्या करिएगा? जमाना चला गया कि निर्भय गुर्जर है इसलिए महत्वपूर्ण है, छविराम यादव है इसलिए महत्वपूर्ण है, लाला राम ठाकुर है इसलिए महत्वपूर्ण है। नहीं, अपराधी अपराधी है, उसके आगे कुछ नहीं, उसके पीछे कुछ नहीं। धन्यवाद।